आज मैं आप सब लोगों को The Felling Of The Banyan Tree जो Dilip Chitre जी ने लिखी हुई है उसको मैं हिंदी में सिखाऊंगी और देखते हैं अब हम शुरू करते हैं। My father told the tenants to leave who lived in the houses surrounding our house on the hill. One by one, the structures were demolished. Only our own house remained and the trees. तो पोएट जहाँ पे रहते थे वो एक हिल एरिया था और पोएट के हाउस, पोएट का जो घर है उसके सराउंडिंग में भी बहुत घर थे और बहुत ट्रीज थे। तो पोएट जो है उनके जो पापा है तो उन्होंने ऑर्डर दिया था सब निकालने के लिए। तो क्योंकि वो एक हिल पे था तो धीरे धीरे जो सराउंडिंग के हाउसेस थे उनमें से भी लोग चले गए और अभी सिर्फ जो पोएट का हाउस है वो बचा हुआ था और उसके आजू बाजू में जो ट्रीज़ है वो बचे हुए थे। Trees are sacred, my grandmother used to say. Felling them is a crime, but he massacred them all. तो पोएट की जो ग्रैंड मदर है वो कहा करती थी कि जो ट्रीज़ होते हैं वो बहुत पूजनीय होते हैं, हम ट्रीज़ को ऐसे भगवान मानते हैं और उनकी पूजा करते हैं, उनको काटना एक क्राइम है। पर अभी पोएट के फादर की ऑर्डर थी तो उनको काटने ही पड़े trees. The shevga, the odumbar, the neem were all cut down. तो जो शेवगा का ट्री था, ओडम्बर का था, नीम का था, उन सबको काट दिया गया। But the huge banyan tree stood like a problem. पर जो बनियान ट्री है आपने कभी देखा होगा तो वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम बनकर खड़ा हुआ वहाँ पे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डीप था रूट्स से भी और बहुत ज़्यादा बड़ा भी था। Whose roots lay deeper than all our lives. तो जो रूट्स होते हैं बनियान ट्री के वो बहुत ही डीप होते हैं ग्राउंड में। My father ordered it to be removed. पर उनके फादर की ऑर्डर थी कि बनियान ट्री को भी काटा जाए। The banyan tree was three times as tall as our house. तो पोएट का जो हाउस है उससे भी बहुत बड़ा था वो tree. Its trunk had a circumference of fifty feet. तो आप देख सकते हैं, मतलब इमेजिन कर सकते हैं कि ट्रंक जो था ट्री का वो उसका सरकमफरेंस मोस्टली फिफ्टी फीट का था। तो आप इमेजिन कर सकते हैं अभी वो ट्री कितना बड़ा होगा। Its saggy aerial roots fell to the ground. मतलब जो एरियल रूट्स होते हैं आपको पता ही होगा, तो वो ग्राउंड तक आते थे। From thirty feet or more, so first they cut the branches. तो इतना बड़ा था ट्री, तो पहले उन्होंने ब्रांचेस कट करना शुरू कर दिया। Shaving them off for seven days. तो वो सात दिन तक सिर्फ ब्रांचेस ही कट कर रहे थे। And the heap was huge. Heap भी था ना ट्री का, वो भी बहुत बड़ा था। Insects and birds began to leave the tree. तो जो इंसेक्ट्स और बर्ड्स थे ना वो भी अभी देखो ब्रांचेस कट हो रहे हैं, तो जो बर्ड्स के नेस्ट होते हैं तो वो भी अभी काटना शुरू हो गया था। तो जो इंसेक्ट्स और बर्ड्स है, वो सब एक एक करके ट्री को छोड़ने लगे थे। And then they came to its massive trunk और ब्रांचेस कट होने के बाद उन्होंने ट्रंक करना ट्रंक कट करना शुरू कर दिया। Fifty men with axes chopped and chopped पचास आदमी थे पचास, वो ट्री का ट्रंक कट करने के लिए। तो आप इमेजिन करो अभी, उनके हाथों में एक्सेस थे। मतलब जो क्या बोल सकते हैं हम, जो हम ट्री कट करने के लिए लाते हैं ना वो वो था उनके हाथ में। The great tree revealed its ranges if two hundred years तो जो ट्री है वो mostly two hundred years old था मतलब पुराना था, दो सौ साल। तो अभी देखो आप इमेजिन करो ट्री कैसा होगा। We watched in terror and fascination this slaughter मतलब पोएट को बहुत बुरा लग रहा था कि वो ट्री जो है वो कट हो रहा है। पर पोएट कुछ कर भी नहीं सकते थे क्योंकि उनके फादर की ऑर्डर थी कि सब कट किया जाए, इसलिए। As a raw mythology revealed to us its age मतलब वो जो ट्री है वो पूरा का पूरा कट हो गया और सिर्फ़ क्या बचा वहाँ पे, बस जगह बची कि ट्री था अभी यहाँ पे अब नहीं है। Soon afterwards we left Baroda for Bombay और उसके बाद पोएट बड़ौदा से बॉम्बे गए सिटी प्लेस में सेटल हुए वहाँ पे। Where there are no trees except the one मतलब अभी आपको पता है कि बॉम्बे या मुंबई जैसी सिटी में एक भी ट्री हमको दिखने, देखने को नहीं मिलता है। वहाँ पे बस कंक्रीट जंगल्स है, बहुत सारी ऊँची ऊँची बिल्डिंग्स है, पर ट्रीज तो हमें देखने ही नहीं मिलते। तो पोएट ये कहते हैं उस सिचुएशन पे कि where there are no trees except the one which grows and settles in one stream मतलब जो बनियान ट्री है वो अभी पोएट के सिर्फ़ सपनों में रहा है, जो हकीकत में अभी नहीं है, बस उसके सपनों में है। Its aerial roots looking for ground to strike मतलब जो बनियान ट्री है, वह अभी सिर्फ़ सपने में है और वो जो सपने वाला ट्री है, वो हकीकत में ग्राउंड पे खड़ा रहने का बस सपना ही है अभी। मतलब वो हकीकत में अभी पॉसिबल नहीं है। तो वो जो सपने वाला ट्री है, वो अपने रूट्स ग्राउंड में डालने के लिए प्रयास कर रहा है, लेकिन वैसा कुछ होगा नहीं अभी, क्योंकि मुंबई जैसे या बॉम्बे जैसे सिटी में हम इतना बड़ा ट्री तो देखते नहीं है और इतना बड़ा ट्री प्लांट किया भी नहीं जा सकता। इसलिए वो जो बनियान ट्री है, वो अभी पोएट के सिर्फ़ सपनों में रहा है। ये थी पोयम हमारी कंप्लीट हो चुकी है अभी the Felling Of The Banyan Tree. तो थैंक यू वेरी मच कि आप सबने ये वीडियो देखा और जिसको भी आपके फ्रेंड्स लोगों को ये पोएम का एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप ये वीडियो शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.